Bond dissociation energy, बंध वियोजन ऊर्जा। तो बंध वियोजन ऊर्जा क्या होती है? एक मोल यौगिक में उपस्थित बंधों को तोड़ने के लिए जितनी ऊर्जा की आवश्यकता होती है, एक मोल यौगिकों में बंधों को तोड़ने के लिए जितनी ऊर्जा की आवश्यकता होती है उसे बंध वियोजन ऊर्जा यानी कि bond dissociation energy कहा जाता है। बंध वियोजन ऊर्जा या bond dissociation energy कहा जाता है। तो यानी कि एक मोल यौगिक है, उसमें बंध है, उनको तोड़ने के लिए कितनी ऊर्जा चाहिए, उन्हें ही हमें bond dissociation energy या बंध वियोजन ऊर्जा कहते हैं। बंध वियोजन ऊर्जा के अनुप्रयोग की बात करें कि बंध वियोजन ऊर्जा के क्या अनुप्रयोग हैं, तो अपने बात करते हैं यौगिक की संवहन की एंथैल्पी। तो यौगिक के संवहन की एंथैल्पी को अपने ऐसे कहा जाता है, हीट ऑफ फॉर्मेशन कहा जाता है कि हीट ऑफ फॉर्मेशन क्या है, यानी कि संवहन की एंथैल्पी क्या है। तो अपने मान लो कि कोई एक एसीटोन एसीटोन है, कोई एक मोल एसीटोन बनाया आपने, तो एसीटोन के अंदर इस प्रकार के बंध होते हैं, जैसे ये कार्बोनिल समूह होता है और कार्बोनिल समूह के दोनों तरफ C H three C H three होता है। तो इसके बनाने में कितने कार्बनों की आवश्यकता हुई है? तीन कार्बन की आवश्यकता हुई है। तो ये तीन कार्बन गैसीय फॉर्म में लिखे हैं, लेकिन ये वास्तव में गैसीय फॉर्म में नहीं पाए जाते। बॉन्ड हीट ऑफ फॉर्मेशन यानी कि विरचन की एंथैल्पी या संवहन की एंथैल्पी के लिए बताया गया था आपको कि एक मोल यौगिक का निर्माण उनके मूल तत्वों से होता है, तो जो ऊष्मा में परिवर्तन होता है उसे संवहन की एंथैल्पी कहेंगे। यानी कि अपने सीधा देखें कि एसीटोन बनाना है अपने को, सी ओ सी एस थ्री है तो कार्बन तीन चाहिए, तो ये तीन ग्रेफाइट ही होने चाहिए, तीन ग्रेफाइट ही काम में लेना पड़ेगा, कार्बन के तीन परमाणु ग्रेफाइट ही लेने पड़ेंगे। हाइड्रोजन है तो एच टू काम में लेना पड़ेगा तीन, तो तीन दो छह हाइड्रोजन हो जाएगा। ऑक्सीजन है तो ओ टू काम में लेना पड़ेगा, लेकिन एक ऑक्सीजन है तो आप ओ टू काम में लेना पड़ेगा। तो ये होती है। इस दौरान जो डेल्टा एच होगी वो डेल्टा एच एफ होगी, यानी कि इस अभिक्रिया के लिए जो एंथैल्पी में परिवर्तन होगा उसको संवहन की एंथैल्पी कहेंगे। दोबारा से ध्यान दें कि संवहन की एंथैल्पी में क्या होता है, एक मोल यौगिक बनाना होता है अपने को। एक मोल यौगिक किससे? मूल तत्वों से। कार्बन तीन है तो प्रकृति में कार्बन का सबसे स्थायी रूप होता है ग्रेफाइट, तो ग्रेफाइट के तीन परमाणु लो। हाइड्रोजन देखो एसीटोन में छह है तो छह हाइड्रोजन लेने के लिए एच टू लो, लेकिन तीन लो। और ऑक्सीजन एक है तो ओ टू लो, लेकिन आधी ओ टू लेना पड़ेगा, आधे मोल से ही काम चलेगा क्योंकि ऑक्सीजन को अपने एक चाहिए। इस दौरान जो डेल्टा एच होती है वो डेल्टा एच एफ होती है। तो bond dissociation energy की सहायता से डेल्टा एच कैसे ज्ञात करें, ये हीट ऑफ फॉर्मेशन कैसे ज्ञात करें, इसके लिए अपने को ये है, इसके बंध को तोड़ दिया जाए, ऐसे मानो कि इसके बंध को सभी को तोड़ दिया जाए, तो तोड़ने से क्या क्या प्राप्त होगा अपने को? तोड़ने से हाइड्रोजन प्राप्त हुए छह, छह हाइड्रोजन कैसे प्राप्त होंगे? गैसीय। एक ऑक्सीजन प्राप्त हुआ, कैसा होगा? गैसीय। और तीन कार्बन प्राप्त होंगे, कैसे होंगे? गैसीय। तो bond dissociation energy गैसीय परमाणु को के बंधों को तोड़ने के लिए या बंध निर्माण के दौरान कितनी ऊर्जा अपने को प्राप्त होती है, उसे ही तो bond dissociation energy कहा जाता है। एक मोल बंधु को तोड़ने के लिए आवश्यक ऊर्जा या एक मोल यौगिक के निर्माण के दौरान कितनी ऊर्जा बाहर निकलती है, उसको bond dissociation energy या बंध वियोजन ऊर्जा कहा जाता है। जितनी अपने देनी पड़ती है उतनी ही बढ़ता है, तब बाहर निकलती है। अब देखो तीन अपने ऐसे कहीं, अब इसको ऐसे माने कि ये अभिक्रिया ऐसी हो रही है, तो तीन कार्बन गैसीय प्राप्त करनी है अपने को, तीन कार्बन गैसीय है तो कार्बन प्रकृति के अंदर ग्रेफाइट के रूप में मिलता है, सबसे स्थायी रूप है, तो ग्रेफाइट सॉलिड होता है, तो तीन कार्बन सॉलिड का ऊर्ध्वपातन करना होगा ताकि ये तीन कार्बन गैसीय में मिल जाए, यानी कि हीट ऑफ सब्लिमेशन देनी पड़ेगी, और तीन गुना, क्योंकि एक मोल के लिए होती है हीट ऑफ सब्लिमेशन, तो तीन कार्बन चाहिए, तीन मोल चाहिए, तो इसको तीन से क्या कर दिया, गुणा कर, करना पड़ेगा, यानी कि तीन डेल्टा एच सब्लिमेशन देनी पड़ेगी। इसके अलावा अपने को छह हाइड्रोजन चाहिए गैसीय रूप में। छह हाइड्रोजन गैसीय प्राप्त करने के लिए जैसे प्रकृति में H2 पाया जाता है गैसीय, तो H2 को तोड़ना पड़ेगा, यानी कि तीन को तोड़ेंगे तो छह हाइड्रोजन बन मिल जाएंगे अपने को, क्योंकि एक बंध तोड़ने से दो हाइड्रोजन मुक्त होते हैं, तो तीन बंध तोड़ेंगे छह हाइड्रोजन मिल जाएंगे, यानी कि तीन एच एच बॉन्ड तोड़ने के लिए जो एंथैल्पी है उसको डेल्टा एच एच कह दूं मैं, और डेल्टा एच एच को तीन से गुणा करेंगे तब जाकर अपने को कितने हाइड्रोजन प्राप्त होंगे, छह हाइड्रोजन प्राप्त होंगे। एक ऑक्सीजन परमाणु चाहिए, ऑक्सीजन के बीच में क्या होता है, डबल बंध होता है, इस बंध को तोड़े तो दो ऑक्सीजन प्राप्त हो जाती है, यानी कि अपने को वन बाई टू बंध ही तोड़ना पड़ेगा, यानी कि आधा मोल बंध तोड़ने पड़ेंगे तब जाकर अपने को एक ऑक्सीजन प्राप्त होंगी। तो अपने one by two O two बंध तोड़ने के लिए ऊर्जा चाहिए, उसको मैं कह दूं डेल्टा एच ओ डबल बंध ओ कह दें, तो लेकिन ये पूरी नहीं, आधी, आधे मोल से क्या हो जाएगा, एक ऑक्सीजन अपने को प्राप्त हो जाएगी। तो टोटल लगने वाली ऊर्जा कौन कौन सी हो गई अपने पास, टोटल लगने वाली ऊर्जा की बात कर लें अपने, कहाँ कौन कौन सी ऊर्जा है वो लग रही है।
सबसे पहले तो ये कार्बन तीन गैसें प्राप्त करने के लिए डेल्टा एच चाहिए, वो कौन सी थी? डेल्टा एच सब्लिमेशन थी। सब्लिमेशन यानी कि ऊर्ध्व पातन ऊर्जा थी, उसको कितने से गुणा करना पड़ेगा? तीन चाहिए तो ये तीन मोल चाहिएगी। और किसकी सब्लिमेशन एनर्जी है? ये कार्बन की सब्लिमेशन एनर्जी है। और तीन मोल चाहिए तो इसको तीन से गुणा कर दिया। इसी प्रकार से छह हाइड्रोजन प्राप्त करने के लिए डेल्टा एच है, वो एच एच बंध को तोड़ने वाले, तो तीन एच एच बंध तोड़ेंगे तो अपने को कितने हाइड्रोजन चाहिए मिलेंगे? छह हाइड्रोजन मिलेंगे। इसी प्रकार से एक ऑक्सीजन चाहिए तो डेल्टा एच ऑक्सीजन ऑक्सीजन के बंध को तोड़ना पड़ेगा, लेकिन कितने मोल तोड़ना पड़ेगा? आधे मोल से ही क्या मिल जाएगा? एक ऑक्सीजन मिल जाएगा, एक ही ऑक्सीजन चाहिए। तो इस घटना से अपने को इतनी घटना से इतना सौदा मिल जाएगा। तो ये रिएक्टेंट है। अब संभवन की एंथैल्पी ज्ञात करनी है तो इसकी एंथैल्पी में से इसकी एंथैल्पी घटा, घटा दो, यानी कि रिएक्टेंट की एंथैल्पी है उसमें से प्रोडक्ट वाला घटा दो। तो प्रोडक्ट की माइनस का निशान लगा दिया है यहाँ पर। और इसमें क्या हो रहा है देखो, इसके अंदर क्या क्या हुआ है, छह तो सी एच बंद है, एक दो तीन चार पांच और छह, छह तो क्या है सी एच बंद है, तो छह डेल्टा एच तो सी एच बंद की आ जाएगी। सी एच बंद है उसको छह से गुणा करना पड़ेगा अपने को, प्लस छह आ गई। इसके बाद में कार्बन कार्बन के बीच में कितने बंद हैं, दो बंद हैं, तो दो, दो डेल्टा एच कार्बन कार्बन वाले लेने पड़ेंगे, यानी कि डेल्टा एच कार्बन कार्बन को तोड़ने के लिए जितनी ऊर्जा चाहिए उसको दो से गुणा करना पड़ेगा, क्योंकि दो एकल बंद है कार्बन कार्बन के बीच वाले, ये भी कार्बन कार्बन के बीच में बंद है, ये भी कार्बन कार्बन, दो तोड़ने पड़ेंगे, दो तोड़ने पड़ेंगे। एक तोड़ने के लिए मान लो डेल्टा एच सी सी चाहिए प्लस छह, एक सी एच बॉन्ड तोड़ने के लिए डेल्टा एच सी एच कह दिया, तो ये कितनी है, छह है, तो छह से गुणा कर दिया। ये तोड़ दिए सभी छह, ये तोड़ दिए मान लो, ये इस प्रकार की बात हो गई, और ये भी तोड़ दिए दो, ये भी बात हो गई। अब सीओ बंद बचा है, सीओ बंद तोड़ने के लिए डेल्टा एच सीओ, तो इसका जितनी भी है इसको जोड़ लेंगे और इसको जोड़ लेंगे, फिर घटा देंगे तो कितना डेल्टा एच आता है, वो क्या होगा, हीट ऑफ सब्लिमेशन होगी, यानी कि निर्माण की एंथैल्पी कहो, विरचन की एंथैल्पी कहो, हीट ऑफ सब्लिमेशन कहो। तो इस प्रकार से हीट ऑफ सब्लिमेशन आसानी से ज्ञात की जा सकती है।